नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Shakti Knowledge Point के यूट्यूब चैनल में एक बार फिर। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूं कि much और many का कैसे यूज करेंगे, ताकि दो जो भी आपके अंदर कंफ्यूजन होता है much और many में, वो आज हो जाएगा इस वीडियो में क्लियर। इसके बाद आपको कोई भी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो वीडियो को आप अंत तक देखना है। अगर आपको चीज़ें आती हैं वीडियो अभी से आप छोड़ सकते हो, कोई बात नहीं, बहुत अच्छी बात है। बट अगर आपको वाकई में दिक्कत जाती है, आपको सीखना है, वीडियो को आप अंत तक देखिए और इन्जॉय करिए। और इसमें इस वीडियो में ना आपकी ये जो प्रॉब्लम है much और many का यूज करने की, वो पूरी तरीके से यहाँ पे क्लियर हो जाएगी। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का वीडियो।
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ इस बेल आइकन को भी दबाइए, उसमें ऑल को सेलेक्ट करिए ताकि आपकी कोई भी वीडियो मिस ना हो।
देखो, जो इंग्लिश लैंग्वेज होती है ना, बहुत कंफ्यूजिंग होती है। स्पेशली अगर मैं बात करूं क्वांटिटी और वॉल्यूम को लेके, तो वहाँ पे ना आपको बहुत सारी दिक्कतें आती हैं कि कब कौन सा वर्ड यूज करें इसके साथ में। सेम ऐसे ही कंडीशन, इसी यही प्रॉब्लम होती है much और many का जब यूज करना होता है। हमको यही समझ में नहीं आता कि much का यूज कब करना है और many का यूज कब करना है। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि much का हिंदी में क्या मीनिंग होता है और many का हिंदी का मीनिंग क्या होता है। देखो, much को भी हम हिंदी में क्या बोलते हैं, कितना और कितने। और many की भी बात करें तो अगर पॉजिटिव सेंटेंस होगा तो वहाँ पे हम कई उसका मतलब होता है, और अगर क्वेश्चन करते हैं हम तो वहाँ पे कितना और कितने यूज करते हैं। ठीक है, तो, तो यहाँ से एक चीज़ तो हमको क्लियर हो गई कि much और मीनिंग many का अगर हिंदी में हमको मतलब पता है तो इससे हम ये नहीं पता कर सकते कि कब many का यूज करते हैं, कब much का यूज करते हैं। तो देखिए क्या मैंने लिखा है कि much को क्या होता है, use to describe uncountable nouns. जो much का यूज होता है अनकाउंटेबल नाउन को डिस्क्राइब करने के लिए किया जाता है। तो पहले आपको पता होना चाहिए कि अनकाउंटेबल नाउन क्या होता है। सेम यहाँ पे देखो क्या लिखा है कि जो many है use to describe countable noun. ठीक है, तो many का यूज कब किया जाता है, जब हमको काउंटेबल नाउन को डिस्क्राइब करना होता है। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि काउंटेबल नाउन और अनकाउंटेबल नाउन होते क्या हैं। तो ऐसी चीज़ें जिनको हम काउंट कर सकते हैं, जिनको हम गिन सकते हैं, ठीक है, तो वो होती है काउंटेबल नाउन। लेकिन ऐसी चीज़ें जिनको हम काउंट नहीं कर सकते हैं, ठीक है, वो होते हैं अनकाउंटेबल नाउन। तो काउंटेबल नाउन में कौन सी चीज़ें आती है और अनकाउंटेबल नाउन में कौन सी चीज़ें आती हैं। देखो अनकाउंटेबल नाउन में बात करूं तो जैसे देखो इमोशंस, ठीक है, हम ये नहीं बता सकते कि मैं कितना दुखी हूँ, है ना, मैं कितना खुश हूँ, है ना, क्योंकि ये इमोशंस होते हैं और इसको हम काउंट नहीं कर सकते। सेम ऐसी मिल्क की मैं बात करूँ तो मिल्क आप काउंट नहीं कर सकते हो। ठीक है, अगर मैं और बात कर लेता हूँ सनलाइट की, तो सनलाइट को हम काउंट नहीं कर सकते। सेम है अगर मैं बात करूं आपसे ऑक्सीजन की, ऑक्सीजन हो या कार्बन डाइऑक्साइड हो, इसको हम काउंट नहीं कर सकते हैं। ऐसी जो चीज़ें होती हैं जिनको हम काउंट नहीं कर सकते, जैसे आप एक और चीज़ देख लो, वाटर, तो वाटर क्या है, वाटर को भी हम काउंट नहीं कर सकते हैं। तो ये चीज़ें होती हैं अनकाउंटेबल, जिनको हम काउंट ना कर सकें। और काउंटेबल नाउन कौन से नाउन होते हैं, ऐसे नाउन जिनको हम काउंट कर सकते हो। जैसे आप देखो एनिमल, कोई एनिमल मतलब आप ये मान लो, जैसे मैं बोला हूँ डियर, डियर हिरन, कितनी भी हिरन होंगी हमको क्या काउंट तो कर सकते हैं ना, ऐसा तो होगा नहीं कि नहीं काउंट कर सकते। मैं ऑब्जेक्ट की बात करूं, कोई भी ऑब्जेक्ट्स हैं, जैसे मान लो मैं टॉफ़ी की बात करता हूं, ठीक है, तो क्या टॉफ़ीज मैं काउंट नहीं कर सकता? समोसे की मैं बात करूं तो क्या मैं समोसा काउंट नहीं कर, नहीं कर सकता? क्या कर सकता हूं? तो ये क्या होंगे, काउंटेबल नाउन होंगे। इसी तरह अगर मैं बात करता हूँ व्हीकल्स, व्हीकल्स यानी जो भी बाइक्स होती हैं, कार्स होती हैं, तो क्या मैं कार्स को काउंट नहीं कर सकता हूँ? हैं, बाइक को क्या मैं काउंट नहीं कर सकता हूँ? काउंट कर सकता हूँ। तो ऐसी भी चीज़ें जो चीज़ों को मैं काउंट कर सकता हूँ वो काउंटेबल में आती हैं, जिनको मैं काउंट नहीं कर सकता हूँ वो अनकाउंटेबल में आती हैं। एक चीज़ और यहाँ पे ध्यान रखना है, जो काउंटेबल नाउन्स होते हैं, सॉरी जो uncountable nouns होते हैं जो यहाँ पे दिख रहे हैं, ये हमेशा सिंगुलर नाउन की तरह यूज होते हैं, ये सिंगुलर नाउन ही होते हैं, ऐसा सिंगुलर नंबर होते हैं, ऐसा नहीं है कि इनका आप प्लूरल भी बना लोगे, ठीक है। मिल्क को मैं मिल्क से नहीं कर सकता, ऑक्सीजन को मैं ऑक्सीजन से नहीं कर सकता। आप जानते हो ना, सिंगुलर नंबर को जब प्लूरल नंबर आप बनाते हो तो यस या एस जोड़ देते हो, कभी भी ई एस जोड़ देते हो तो प्लूरल बन जाता है, बट ऐसा नहीं होता इनके साथ। और ये जो होते हैं काउंटेबल नाउन, ये सिंगुलर नंबर में भी होते हैं और प्लूरल में भी हो जाते हैं, ठीक है, उनको यूज कर सकते हैं। चलिए यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी, कुछ चीज़ें और मैं बता देता हूँ उसके बारे में, अनकाउंटेबल के बारे में। काउंटेबल नाउन जो भी होते हैं इनको हम क्या कर सकते हैं, एज अ काउंटेबल यूज कर सकते हैं। कब? जब उनके पहले हम कोई काउंटेबल यूनिट यूज कर लें। जैसे मैं बोल रहा हूँ कि वाटर को मैं काउंट नहीं कर सकता, अभी मैंने बोला आपसे, लेकिन अगर मैं ये लिख दूँ कि I have many glass of water, यानी ग्लासेस ऑफ वाटर, तो ये यहाँ पे देखो मैंने क्या किया कि जो वाटर है, वाटर के पहले मैंने क्या कर लिया, काउंटेबल यूनिट यूज कर ली, ग्लासेस। अब क्या मैं ग्लास को यूज काउंट कर सकता हूँ ना, तो मैंने क्या किया कि उसके पहले मैंने काउंटेबल यूनिट यूज कर ली। अब जिसकी वजह से क्या हो गया, ये इसको हम क्या कर सकते हैं, काउंट कर सकते हैं। अब मैं ये काउंट कर सकता हूँ कि मेरे पास कितने ग्लास पानी है। पानी को मैं काउंट नहीं कर सकता था, लेकिन मैं ग्लास काउंट कर सकता हूँ कि इतनी ग्लास पानी मेरे पास है, इतने बाल्टी पानी मेरे पास है, ठीक है। तो ऐसे हम अनकाउंटेबल को अगर हमको काउंटेबल की तरह यूज करना होता है तो उसके साथ हम क्या करते हैं, काउंटेबल यूनिट यूज कर ली जाती है, ठीक है। चलिए यहाँ पे चीज़ें समझ में आ गई। अब आपको भी पता है कि जब तक कोई भी चीज़ें हम सीखते हैं, चाहे वो हिंदी हो इंग्लिश हो कुछ भी सीखते हैं, अगर जब तक हमको उसका यूज नहीं करते, जब तक हम उसके एग्जाम्पल्स नहीं देखते तो हमको चीज़ें समझ में नहीं आती। तो मैं पूरा का पूरा यहाँ पे एक लिस्ट दे देता हूँ वहाँ exercise की, तो वहाँ पे हम लोग मिलके उसको क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो वहाँ पे आपको चीज़ें बिल्कुल अच्छी तरीके से क्लियर हो जाएंगी। तो यहाँ पे मैंने ये मिक्स्ड एग्जाम्पल लिखे हुए हैं, यहाँ मैनी के भी एग्जाम्पल्स हैं, much के भी एग्जाम्पल्स हैं। अगर आपको समझ में आया हो कॉन्टेक्स्ट जो मैंने पहली चीज़ आपको बताई थी, तो वो अगर आपको समझ में आया हो तो इनको सबसे पहले अपने से अटेम्प्ट करने की कोशिश करो, ठीक है। अटेम्प्ट मतलब करना आपको much और many का ही यूज है, ध्यान रखना। ऐसा नहीं आप एनी लगाने लगो, सम लगाने लगो, much और many के एग्जाम्पल्स करने हैं, तो इसको आप ध्यान रखो। एक बार मैं और बता दूं कि much का यूज कब किया जाता है, जब हमको uncountable noun दिया हुआ होता है, एक्सप्रेस करना होता है, जिसको हम नहीं काउंट कर सकते। और many का यूज तब किया जाता है जब हमको countable noun को काउंट करना हो, एक्सप्रेस करना हो, ठीक है। चलिए अब इनको सॉल्व करते हैं और देखते हैं कि क्या चीज़ें उसी तरह काम आ रही हैं जैसे मैंने बताया था। ये यहीं पे ख़त्म नहीं होता, ध्यान रखना। अभी आपको पूरे एग्जाम्पल्स देखना, एक और कॉन्सेप्ट इससे निकल के आने वाला है। क्या लिखा, there are books in my library. अब आप ये बताओ कि जो बुक्स हैं इनको आप काउंट कर सकते हो या नहीं कर सकते हो? कर सकते हो ना। दैट मीन्स हम यहाँ पे क्या यूज करेंगे, many. मैंने बोला जिनको काउंट कर सकते हैं वहाँ पे many use करते हैं। जैसे लिखा आई डोंट हैव मनी. अब देखो मैंने बताया था मनी, मनी को आप काउंट नहीं कर सकते हो, लेकिन अगर मैं बात करूं नोट की तो नोट हम काउंट कर सकते हैं कि मेरे पास दस नोट हैं, कि बीस नोट हैं, है ना, सिक्के हैं। कॉइन की मैं बात करूं तो कॉइन को भी आप काउंट कर सकते हो, लेकिन मनी को नहीं कर सकते हो। तो यहाँ पे हम क्या यूज करेंगे, much का use करेंगे। आया समझ में? चलिए नेक्स्ट सेंटेंस क्या लिखा है, देयर इज टू सनलाइट. अभी मैंने बताया था जस्ट पहले कि सनलाइट को क्या है हम काउंट नहीं कर सकते हैं, इस वजह से हम क्या या क्या यूज कर लेंगे, much का use कर लेंगे। नेक्स्ट सेंटेंस क्या लिखा है, I eat so snacks in a day. जो ये स्नैक्स है ना, ये स्नेक नहीं है, सांप की बात नहीं हो रही, स्नैक्स यानी जो आप चिप्स खाते हो, आप कुरकुरे खाते हो, उसकी मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो क्या जितने भी दिन में आप स्नैक्स खाओगे उसको काउंट नहीं कर सकते हो? ऐसे अनलिमिटेड खाते हो आप लोग? नहीं, ठीक है, काउंट कर सकते हैं तो क्या हो जाएगा, many, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस क्या लिखा है, there is room in my car. अब देखो यहाँ पे मैंने बोला था ना कि मैं आपको एक और आपको यहाँ पे वो देने वाला हूँ, क्या देने वाला हूँ, नया कॉन्सेप्ट देने वाला हूँ। देखो ये तो काउंटेबल और अनकाउंटेबल एक तो आपके लिए ध्यान के लिए हो गया, लेकिन आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी होती है क्या, कि आपको कॉन्टेक्स्ट देखना होता है कि जो many और much है ये किस कॉन्टेक्स्ट में हमको use करना है। देखो यहाँ पे क्या लिखा है, there is slash room in my car. अब देखो कार के अंदर कमरे तो नहीं होते, ठीक है, तो क्या लिखा अगर there is room in my car, तो यहाँ पे जो रूम का मतलब है ना, रूम का मतलब प्लेस से है, है ना, स्पेस, सॉरी प्लेस से नहीं, स्पेस से मतलब है, स्पेस यानी जगह से, ठीक है।
तो यहाँ पे जो रूम बताया गया है स्पेस से, जगह से है, तो क्या जगह को आप काउंट कर सकते हो? नहीं कर सकते हो भाई। दैट मीन्स यहाँ पे क्या यूज आएगा, much का use आएगा, ठीक है। There is much room in my car, यानी मेरी कार में बहुत जगह है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस क्या लिखा, दिस हाउस हैज many, यानी सॉरी, uh, रूम्स, ठीक है। अब यहाँ पे बात हो रही घर, घर में तो कमरे ही होंगे, है ना, तो कमरे तो हमारे पास बहुत सारे हैं, तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे हम many का use कर सकते हैं, ठीक है। There this house has many rooms, यानी इस घर में बहुत सारे कमरे हैं, कई कमरे हैं। तो समझ में आया। यहाँ पे देखो रूम और रूम, सॉरी ये, ये रूम, तो इन दोनों में काफ़ी डिफरेंस आया, क्योंकि यहाँ रूम जो यूज किया गया था वहाँ क्या यूज किया गया था, स्पेस के लिए, और जो यहाँ पे यूज किया जाए रूम, यहाँ पे क्या हो रहा है, कमरे कितने हैं, तो वहाँ पे many. तो आपको, आपको एक और चीज़ ध्यान रखनी होती है कि आपको जब much और many का use करो तो वहाँ आप कॉन्स्ट्रक्ट देखो, यानी आप ये देखो कि जो हमारा सेंटेंस लिखा है उसमें किस बारे में बात की गई है, तो वहाँ आपको अच्छे समझ में आ जाएगा कि much use करना होगा कि many use करनी होगी, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट लास्ट सेंटेंस है आपके सामने, क्या लिखा, he has bottles of milk. देखो मैंने क्या बताया था कि मिल्क को आप क्या कर सकते हो, काउंट नहीं कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे क्या यूज किया गया है, बॉटल्स ऑफ मिल्क, यानी जो बो-, मिल्क है बॉटल में है, तो क्या जब मिल्क बॉटल में होगा तो क्या हम उसको काउंट नहीं कर सकते? आपको पता है ना, काउंट कर सकते हैं, कर सकते हैं, इसका मतलब क्या है, ये काउंटेबल हो गया तो many का use कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ थोड़ी सी trick की बात कर लेते हैं, क्योंकि trick हर चीज़ के लिए ज़रूरी है। देखिए कैसे, क्या trick है यहाँ पे, much आपको पता है much किसके लिए use किया जाता है, अनकाउंटेबल के लिए। तो देखो much में क्या आता है, यू आता है। इस यू का मतलब क्या होता है, इस यू को आपको कनेक्ट कर लेना है किससे, अनकाउंटेबल से, ठीक है। तो यहाँ से एक चीज़ आपको पता चल जाएगी कि much का जो यू है वो अनकाउंटेबल को रिप्रेजेंट करता है। तो आपको ये याद रखने में सहूलियत होगी कि much के साथ काउंटेबल लगेगा कि अनकाउंटेबल लगेगा। इस चीज़ को आप अच्छे से याद कर लो तो आपसे फिर कभी भी क्या गलती नहीं होने वाली, ठीक है। तो ये रही आपकी trick, ये रहे आपके एग्जाम्पल्स, मैंने कॉन्सेप्ट बता दिया। आई होप ये वीडियो आपको मज़ेदार लगा होगा, आपको अच्छी चीज़ें चीज़ें पता चली होंगी। अगर ये सब चीज़ें आपको बेहतरीन लगी हो, मज़ा आया हो, आपको हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को कर लीजिए आप सब्सक्राइब, क्योंकि और ही ऐसे इसके बाद मैं आपको लाने वाला हूँ सम और एनी में डिफरेंस, ठीक है, कि कैसे उसको use करेंगे। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप खुश रहिए, मस्त रहिए और दूसरों को भी हंसाते रहिए।